हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. So guys, my name is zara. आज की वीडियो उन मॉम्स की रिक्वेस्ट पर है जो कि अपने बेबीज़ के हेयर्स की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। बेबीज़ के हेयर्स नहीं आते हैं, ग्रो नहीं करते हैं या फिर हेयर्स के अंदर वो वॉल्यूम नहीं है। ऐसा क्यों होता है, आज की वीडियो में पता चलने वाला है। एक शैम्पू पे भी रिव्यू करूंगी और साथ में आपको उसके बेनिफिट्स, प्राइस, यूजेज और साइड इफेक्ट्स भी बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। उसके साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ टिप्स भी दूंगी जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आपके जो बेबीज़ की हेयर्स की प्रॉब्लम है और बालों की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा। स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, जिस प्रोडक्ट पे मैं रिव्यू कर रही हूँ उसका नाम है Aveeno baby daily moisturiser two in one shampoo and conditioner, natural oat extract and vitamin E.
This is the other one that we use. It's just refurbished.
Okay guys, Aveeno के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो यूएस ब्रांड है और बहुत अच्छा ब्रांड है Aveeno, स्पेशली बेबीज़ के लिए बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स बनाता है।
It's amazing too. It smells delicious. Um, it has a new look now, but it's the same thing, wash and shampoo. It alternates between this one and the other one, but this one, it smells amazing.
सेकेंडली आप लोग ये सोचेंगे कि मैं Aveeno को प्रमोट कर रही हूँ, तो मैं इसको बिल्कुल भी प्रमोट नहीं कर रही हूँ, ना ही मैंने इससे कोई एक रुपया भी लिया है वीडियो बनाने के लिए।
It smells like goodness.
जो चीज़ अच्छी और फेयर है वही चीज़ मैं आपको बताऊंगी। ओके गाइस, जो formula ये यूज करते हैं, इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट यूज करते हैं वो है ओट। ओट के अंदर आप लोग नहीं जानते कितनी सारी चीजें हैं हमारे लिए। ओके, ओट्स के अंदर होता है प्रोटीन्स, एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, एंजाइम्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं और लिपिड्स होते हैं, जो कि स्किन के लिए बहुत ही ज्यादा सुपर डुपर होते हैं एक हेल्दी स्किन को बनाने के लिए। अब चाहे वो फेस की स्किन हो, चाहे वो हमारे जो सर की स्कैल्प होती है उसके लिए हो, तो ये उसके लिए बहुत सुपर इंग्रेडिएंट है ओट्स। ओके, अब बात करते हैं इस प्रोडक्ट के बेनिफिट्स की। तो गाइस इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। इससे आपके बाल, आपके बच्चे के जो बाल हैं वो हेल्दी होंगे, सॉफ्ट होंगे, शाइनी होंगे। साथ साथ आपके बच्चे के बाल अगर नहीं बढ़ते हैं तो बढ़ेंगे। स्कैल्प में जाकर ये प्रोटीन आपको प्रोवाइड करेगा बालों के अंदर और बालों की जो ग्रोथ है वो काफी फास्टली होगी। अब मैं आपको बताऊं आप लोग कौन सी गलती करते हैं जब आपके बेबीज, जब जब नए नए बेबीज जो है वो दुनिया में आते हैं तो हम क्या करते हैं, बहुत सेफली बच्चों के प्रोडक्ट्स यूज करते हैं, बेबीज वाले शैम्पू यूज करते हैं। हम स्टार्टिंग में तो अपने बच्चों की थोड़ी बहुत केयर करते हैं, लेकिन जैसे ही वो दो माह के, दो साल के बाद बड़े होते हैं तो हम ऐसे प्रोडक्ट्स भी यूज करना शुरू कर देते हैं जो कि बच्चों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होते। याद रखिए, जिस भी प्रोडक्ट के अंदर या जिस भी शैम्पू के अंदर सल्फेट होता है वो शैम्पू हम यूज नहीं कर सकते। नॉर्मल बड़े भी यूज नहीं कर सकते और बच्चे भी यूज नहीं कर सकते। अगर आप अपने बच्चों की स्टार्टिंग से ही बालों की हेल्थ को खराब कर दोगे तो बाल कभी नहीं बढ़ेंगे। स्टार्ट से आप ख्याल रखते हो बच्चों का, लाइक जब बच्चे पैदा होते हैं तो आप baby shampoo वगैरह लगाते हो और baby के लिए, बेबीज के लिए ऐसे ही फॉर्मूले तैयार किए जाते हैं जो कि बच्चों के लिए बहुत ज्यादा अच्छे हों और कम केमिकल के हों, इसी वजह से ऐसे प्रोडक्ट्स रेडी किए जाते हैं। लेकिन जब आपका बच्चा दो साल से ज्यादा बड़ा हो जाता है तो आप क्या करते हो कि आप हर टाइप की शैम्पू यूज कर देना शुरू कर देते हो। मैंने अपना ऐसे फैमिली मेम्बर्स में भी बहुत ज्यादा देखा है, लाइक जो साशे में शैम्पू आते हैं वो लगाना शुरू कर देते हैं आप लोग, बट ऐसा नहीं कीजिए। उन शैम्पू के अंदर सल्फेट होता है और सल्फेट बच्चों की स्टार्ट की हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप बच्चे हों या बड़े हों, सल्फेट फ्री शैम्पू यूज़ कीजिए। सल्फेट का सिर्फ एक फ़ायदा होता है, एक तो उसके अंदर चिकनाहट जो है वो ख़त्म करने की ज़्यादा ताकत होती है और झाग ज़्यादा बनाता है, बट वो आपके बालों के लिए बहुत हार्मफुल इंग्रेडिएंट्स है। इसी वजह से बच्चों के बाल नहीं बढ़ते हैं। ख़वातीन जो सवाल कर रही थी बार बार कि बच्चों के बाल क्यों नहीं बढ़ते हैं, तो आप शैम्पू ऐसे यूज़ करते हो जिससे बालों की जो हेल्थ है वो बिल्कुल ख़राब हो जाती है, उसके बाद वो बढ़ना छोड़ देते हैं स्टार्ट से ही। तो बालों की हेल्थ के लिए अगर आप खाने में प्रोटीन देते हो बच्चों को तो वेल एंड गुड है। प्रोटीन बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, उसके अंदर वॉल्यूम आता है प्रोटीन से। सेकेंडली ये कि ऑयलिंग ज़रूर कीजिए अपने बच्चों के। अगर आप ज़्यादा स्टिकी नहीं लगा सकते तो आप नारियल का तेल यूज़ कीजिए, बट बालों में तेल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। स्कैल्प पे भी लगाइए, जड़ों पे भी लगाइए, तो कोई लाइट वेट लगाइए, चाहे तो जैतून का तेल लगाइए या फिर आप नारियल का तेल लगा सकते हैं जिसे हम कोकोनट ऑयल कहते हैं। आलमंड ऑयल भी लगा सकते हैं, तीनों ही काफ़ी अच्छे होते हैं। तेल का इस्तेमाल रेगुलर कीजिए। और जिस शैम्पू की मैं बात कर रही हूँ, Aveeno baby daily moisturiser shampoo, इसको आप यूज़ कीजिए। इसके अंदर कंडीशनर होता है, कंडीशनर से आपके बाल जो है वो काफ़ी अच्छे स्मूथ और हेल्दी होते हैं। सेकेंडली ये आप इसको रेगुलर यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर कोई सल्फेट नहीं है, कोई पैराबिन नहीं है और जितने भी हार्मफुल केमिकल्स होते हैं सबसे ये पाक है और बेबीज़ के लिए एकदम हंड्रेड परसेंट परफेक्ट जो है वो ये शैम्पू है। और मेड इन कनाडा होता है, कनाडा में बनाया जाता है इसको, पर ये जो ब्रांड है ये यूएस ब्रांड है। और अगर बात की जाए इसके प्राइस की तो अराउंड ये आपको फोर थाउजेंड रुपीज़ का पड़ेगा, जिसमें थ्री हंड्रेड एम एल की बॉटल होती है। और दूसरी बात ये कि ये आपको ऑनलाइन बाय करना पड़ेगा। अगर आपको ये ऑनलाइन बाय करना है तो आप स्क्रीन पे जो नंबर चल रहा है इस पे भी बाय कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक लिंक डाल दिया है वेबसाइट का, वहाँ से भी बाय कर सकते हो। और याद रखिए जब भी आप कोई भी चीज़ बाय करें तो वो बच्चों के लिए वो सील पैक होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप ऊपर से सही से सीलिंग वाला नहीं चेक करोगे, नहीं लोगे, तो हो सकता है कि आपका जो प्रोडक्ट है वो ओरिजिनल ना हो। बात की जाए साइड इफेक्ट्स की तो गाइस साइड इफेक्ट्स कोई भी नहीं है। Aveeno बहुत ही ज़्यादा रिसर्च के साथ प्रोडक्ट्स बनाती है कंपनी और स्पेशली बच्चों के लिए ऐसे फॉर्मूले बनाती है जिसके अंदर ना केमिकल हो और ना ही हार्श हो। इसको सेंसिटिव स्किन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। जो बाल सेंसिटिव होते हैं, लाइक अगर आपके बच्चे के बाल जड़ रहे हैं या नहीं बढ़ बढ़ रहे हैं या फिर गंज का पन का प्रॉब्लम है, तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसको यूज़ करके देखो, सल्फेट फ्री शैम्पू है। अगर आप ये यूज़ नहीं कर सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते हो, तो आप जॉनसन्स कंपनी का शैम्पू भी यूज़ कर सकते हो, वो भी बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। स्टार्ट में मैं भी अपनी बेबी को वही यूज़ करती थी, लेकिन अब थोड़ा सा मैंने चेंज किया है, तो ट्राई करके देखो। अगर अफोर्ड कर सकते हो तो ये ट्राई करो, नहीं अफोर्ड कर सकते तो जॉनसन्स बेबी का ट्राई करो, लेकिन प्लीज़ वो वाले शैम्पू यूज़ मत करवाइए जो कि आपके बच्चों के बालों के लिए, हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक ना हो। बॉयज़ की भी बात कर रही हूँ, लेकिन साथ साथ गर्ल्स की बात कर रही हूँ। गर्ल्स को बहुत शौक होता है बाल बढ़ाने का, तो स्टार्ट से ही अगर आप अपने बेबी के, बच्चों के बालों के हेल्थ की केयर करेंगे तो बच्चों के बाल बहुत अच्छे और बड़े हो जाएंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।